भारतीय शास्त्रीय नृत्य हमेशा से ही कंपटीशन एग्जाम में अपना महत्व बनाए रखा है। इसीलिए नवल एजुकेशन पॉइंट भी आठ प्रकार के शास्त्रीय नृत्यों को आपके सामने प्रस्तुत कर रहा है। इन सभी शास्त्रीय नृत्यों को पढ़ते समय कुछ बातें हमें ध्यान देनी होंगी, जैसे कि इनकी उत्पत्ति कहाँ हुई, क्या इन नृत्यों का कोई और नाम भी है, किस कौन सी विशेष मुद्रा है जिसमें ये नृत्य किए जाते हैं, क्योंकि नृत्य जो है अलग-अलग मुद्राओं में होते हैं। तो क्या कोई ऐसी मुद्रा है जो बहुत ज़्यादा ख्याति प्राप्त कर चुकी है, वो भी हम यहाँ पर ध्यान देंगे। इसके अलावा इसके समर्थक कौन-कौन से हैं उस नृत्य के, और क्या कोई ऐसा बंदा भी है, कोई ऐसा व्यक्ति भी है जिसने इस नृत्य को, जो नृत्य पहले हो सकता है, क्योंकि हम जब शास्त्रीय नृत्यों के बारे में पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि ये जो नृत्य हैं ये एक समय के बाद इनकी जो प्रासंगिकता थी या ये समाज में उतने ज़्यादा अपना एक तरीके से ये निष्प्राण हो गए थे, क्योंकि उनको उतना महत्व नहीं मिल पा रहा था, इनको संरक्षण नहीं मिल पा रहा था। क्या कोई ऐसा व्यक्ति था जिसने उस नृत्य को पुनर्जीवित करने का काम किया? यानी कि हमें यहाँ पर पढ़ना क्या है, उत्पत्ति के बारे में, अन्य नाम, क्या कोई अन्य नाम है, क्या कोई मुख्य मुद्रा है, समर्थक है, और वो व्यक्ति जिसने इस नृत्य को आधुनिक समय काल में पुनर्जीवित करने का काम किया है। ये बातें यहाँ पे विशेष हैं और कुछ बातें यहाँ पर एक्स्ट्रा में हम यहाँ पर देख भी सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं भरतनाट्यम। भरतनाट्यम बहुत ही प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय नृत्य है और ये आपको ध्यान देना चाहिए कि भरतनाट्यम का जो नाम है वो भरत मुनि तथा नाट्यम शब्द से मिलकर बना है। भरत मुनि तथा नाट्यम शब्द से मिलकर बना है। और इसकी उत्पत्ति की अगर हम बात करें तो भरतनाट्यम नृत्य की उत्पत्ति नृत्य की उत्पत्ति कहाँ हुई है? तमिलनाडु में हुई है। इसकी उत्पत्ति कहाँ है? तमिलनाडु में। और इसका एक और नाम क्या है? दासी अट्टम भी और अग्नि नृत्य भी। भरतनाट्यम का भरतनाट्यम को दासी अट्टम भी कहा जाता है और अग्नि नृत्य भी कहा जाता है। दरअसल तमिलनाडु में जो मंदिर होते थे वहाँ पर देवदासियाँ एकल नृत्य प्रस्तुति करती थी और क्योंकि देवदासियाँ करती थी इसलिए इसका नाम दासी अट्टम भी कहा जाता था। रही बात अग्नि नृत्य, तो ये भी कहा जाता है क्योंकि यह मानव शरीर में अग्नि की अभिव्यक्ति करता है। ध्यान देना, ये जो भरतनाट्यम नृत्य है ये अग्नि की अभिव्यक्ति करता है। किसकी अभिव्यक्ति करता है? अग्नि की अभिव्यक्ति करता है, इसलिए इसका नाम अग्नि नृत्य भी है। क्योंकि भरतनाट्यम में जो अधिकांश मुद्राएं हैं वो लहराती हुई आग की लपटों से उसी की तरह दिखती हैं, आग की लपटों से सादृश्य दिखती हैं, इसलिए यहाँ पर कहा जा रहा है अग्नि नृत्य। भरतनाट्यम को क्या कहा जा रहा है? अग्नि नृत्य कहा जा रहा है। क्या कोई विशेष मुद्रा है? जी हाँ, मुख्य मुद्रा है कटक मुख हस्त। कटक मुख हस्त जो है वो इसकी मुख्य मुद्राओं में से एक है। कटक मुख हस्त में होता क्या है? जिसमें तीन उंगलियों को जोड़कर ओम का प्रतीक बनाया जाता है। ध्यान देना, तीन उंगलियों को जोड़कर ओम का प्रतीक बनाया जाता है। कौन सी मुद्रा में? कटक मुख हस्त में। इसके अलावा क्या इसके कोई समर्थक भी हैं? जी हाँ, ऑब्वियस बात है, इतनी इतना प्रमुख प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय नृत्य है तो इसके समर्थक तो होंगे ही, क्योंकि भारतीय शास्त्रीय नृत्यों की एक मुख्य परंपरा क्या है, विशेष परंपरा, कि इसमें गुरु शिष्य की परंपरा अपनाई जाती है। गुरु शिष्य की परंपरा, गुरु शिष्य की परंपरा, यानी कि गुरु के बाद फिर शिष्य का नाम आता है, वो बन जाता है गुरु, और फिर उसके बाद उसका शिष्य, यानी कि एक चेन जैसी बन जाती है। और इसलिए हम ये कहते हैं कि भरतनाट्यम जो वर्तमान समय में का समय काल है, इसमें एक हमें गुरु शिष्यों की एक लंबी चेन देखने को मिलती है। कुछ यहाँ पर नाम दिए जा रहे हैं, रुक्मणी देवी अरुंडेल का, यामिनी कृष्णमूर्ति, पद्मा सुब्रमण्यम और मृणालिनी साराभाई। ये सभी फेमस हैं, सभी फेमस हैं। रुक्मणी देवी अरुंडेल, यामिनी कृष्णमूर्ति, पद्मा सुब्रमण्यम और मृणालिनी। एक बार फिर से ध्यान देना, रुक्मणी, रुक्मणी देवी, रुक्मणी देवी, वैसे भी नाम याद हो जाएगा आपको। यामिनी कृष्णमूर्ति, कृष्णमूर्ति, पद्मा सुब्रमण्यम, मृणालिनी साराभाई, सारा भाई। ये शब्द मिले जुले हैं, ध्यान देना इसको, ये शब्द सब क्या हैं, मिले जुले हैं। ये पहले भी सुने होंगे, इनके जो या तो आगे के वर्ड सुने होंगे। कृष्ण, कृष्ण की मूर्ति है, यामिनी किसकी मूर्ति है, कृष्ण की मूर्ति है। तो इस तरह कहीं ना कहीं ये आ, समर्थक यहाँ पर थोड़े बहुत तो आपको याद करने पड़ेंगे, चार ही हैं। और इसके अलावा हमें ये देखना पड़ेगा कि क्या भरतनाट्यम नृत्य को क्या किसने पुनर्जीवित किया। जी हाँ, ई कृष्ण अय्यर ने। किसने किया था? ई कृष्ण अय्यर ने। दरअसल हुआ क्या, जब देवदासी प्रथा खत्म हो गई या उसका अवसान हो गया तो उसके बाद ये कला भी क्या हो गई थी, लुप्त प्राय हो चली थी। तो एक प्रमुख व्यक्ति यहाँ पर आते हैं ई कृष्ण अय्यर, और ई कृष्ण अय्यर के प्रयासों ने इस नृत्य विधा को क्या किया, फिर से पुनर्जीवित किया था।
तो यहाँ पर ई कृष्ण अय्यर का नाम आता है। हालांकि रुक्मणी देवी अरुंडेल, रुक्मणी देवी अरुंडेल ने इस नृत्य को वैश्विक पहचान दिलाने का क्या किया, प्रयास किया और श्रेय भी इन्हीं को दिया जाता है। रुक्मणी देवी अरुंडेल को भरतनाट्यम नृत्य को वैश्विक पहचान दिलाने का क्या दिया जाता है, श्रेय जाता है। ध्यान देना, रुक्मणी देवी अरुंडेल। तो कम से कम तो एक वर्ड तो अब एक नाम तो जरूर याद होना चाहिए कि रुक्मणी देवी अरुंडेल, रुक्मणी देवी अरुंडेल याद रखना, क्योंकि इन्होंने इसको वैश्विक पहचान दिलाई है। कैसी पहचान दिलाई है? वैश्विक पहचान दिलाई है। आगे बढ़े, कुचिपुड़ी में आते हैं। कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी नृत्य की उत्पत्ति हुई आंध्र प्रदेश में। कहाँ हुई? आंध्र प्रदेश में हुई। इसकी उत्पत्ति जो हुई है वो आंध्र प्रदेश में हुई। क्या इसे किसी ने संरक्षण दिया? जी हाँ, इसे संरक्षण दिया है विजयनगर और गोलकुंडा के शासकों ने। विजयनगर और गोलकुंडा के शासकों ने। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इतिहास में विजयनगर साम्राज्य जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंस रखता है, अपना अपना महत्व रखता है। और कंपटीशन के एग्जाम में तो विजयनगर से क्वेश्चन आने की पूरी संभावना रहती है, या तो विजयनगर या उसके आसपास के जो बहमनी राज्य अन्य प्रकार के जो सल्तनतें थी। तो विजयनगर और गोलकुंडा के शासकों ने कुचिपुड़ी नृत्य को क्या किया था? संरक्षण प्रदान किया था। इस नृत्य विधा को पुनर्जीवित करने का काम किसने किया? बाला सरस्वती और रागिनी देवी ने। बाला सरस्वती और रागिनी देवी ने इस नृत्य को पुनर्जीवित करने का काम किया। मुख्य प्रस्तुति क्या है इसकी? मुख्य प्रस्तुति इसमें नृत्य और नाटक प्रस्तुति दोनों होती है। याद रखना, जो कुचिपुड़ी नृत्य है इसमें नृत्य भी, नृत्य के साथ साथ नाटक भी होता है, यानी कि एक ही व्यक्ति नृत्य भी करेगा और नाटक भी करेगा, ये ध्यान देना। नृत्य नाटक प्रस्तुति इसमें होती है। और क्या किसी प्रकार के वाद्य यंत्र का इसमें इस्तेमाल किया जाता है? जी हाँ, वायलिन का और मृदंगम का भी इसमें इस्तेमाल किया जाता है। ये मुख्य यहाँ पर वाद्य यंत्र हैं, वायलिन और मृदंगम। समर्थकों की अगर बात करें तो राधा रेड्डी और राजा रेड्डी सबसे प्रमुख है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इनके बारे में कम से कम ये बातें जरूर पता होनी चाहिए समर्थकों में कि राधा रेड्डी और राजा रेड्डी कुचिपुड़ी नृत्य के क्या है, समर्थक हैं। ध्यान देना। उत्पत्ति कहाँ हुई? आंध्र प्रदेश। ज़्यादातर क्वेश्चन जो है वो उत्पत्ति से ही आते हैं, तो उत्पत्ति तो एकदम क्लियर कट पता होना चाहिए कि कुचिपुड़ी नृत्य की उत्पत्ति कहाँ हुई? आंध्र प्रदेश में, यानी कि ये जो नृत्य है ये आंध्र प्रदेश का है, ध्यान देना। ओके, आगे बढ़े तो कथकली, कथकली नृत्य की उत्पत्ति कहाँ कहाँ हुई? केरल में, यानी कि केरल का नृत्य है ये, केरल का शास्त्रीय नृत्य है कथकली। कथकली को संरक्षण किसने दिया था? सामंतों ने। केरल के सामंतों का इसे संरक्षण मिला था। पुनरुत्थान किसने किया? मलयाली कवि, मलयाली कवि वी एन मेनन के द्वारा मुकुंद राजा के संरक्षण में। राजा का नाम क्या था? मुकुंद राजा था, और मलयाली कवि ने इनको संरक्षण दिया था, वी एन मेनन।
तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है पुनरुत्थान, लेकिन फिर भी मैंने कहा बेसिक चीज़ें कम से कम इतनी बातें तो पता होनी चाहिए, क्योंकि जीके का लेवल जो है वो कोई भी आ, किसी भी कंपटीशन एग्जाम में वो किस हद तक जाएगा वो हम यहाँ पर इमेजिनेशन नहीं कर सकते, हम ये तय नहीं कर सकते, निश्चित नहीं कर सकते कि यही क्वेश्चन आता है, केवल उत्पत्ति से ही आता है, हम ये नहीं कह सकते। और भी दायरे हो सकते हैं उसके पेपर देने के, तो कुछ एक्स्ट्रा बातें तो पढ़नी होती हैं, केवल उत्पत्ति से काम नहीं चलता। तो यहाँ पर क्या इसका कोई और नाम भी है? जी हाँ, जी हाँ, कथकली। कथकली नृत्य का एक और नाम है पूर्व का गाथा गीत, पूर्व का गाथा गीत। आगे है मोहिनीअट्टम। मोहिनीअट्टम, मोहिनीअट्टम कहाँ का नृत्य है? केरल का। मोहिनीअट्टम शास्त्रीय नृत्य है केरल का और इसकी उत्पत्ति भी केरल में ही हुई थी। संरक्षण इसे किसे, किसके द्वारा दिया गया? त्रावणकोर के शासकों के द्वारा। मोहिनीअट्टम को संरक्षण किसके द्वारा मिला? त्रावणकोर के शासकों के द्वारा मोहिनीअट्टम नृत्य को क्या मिला? संरक्षण मिला। पुनरुत्थान का काम किसने किया? मलयाली कवि वी एन मेनन और कल्याणी अम्मा के द्वारा इसे पुनरुत्थान किया गया, इसका पुनरुत्थान किया गया। समर्थकों में कौन-कौन आते हैं? सुनंदा नायर, माधुरी अम्मा और जयप्रभा मेनन, ये, ये मोहिनीअट्टम के प्रमुख समर्थक हैं। सुनंदा नायर, माधुरी अम्मा और जयप्रभा मेनन। कथकली, मोहिनीअट्टम, ये ध्यान देना, ये दोनों क्या हैं? केरल के ही शास्त्रीय नृत्य हैं। ओड़ीसी, ओड़ीसी तो इसकी उत्पत्ति बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ओड़ीसी नाम से ही पता चल रहा है कि इसकी उत्पत्ति कहाँ हुई, ओडिशा में हुई, यानी कि ये ओडिशा का क्या है, शास्त्रीय नृत्य है। और इसे संरक्षण जो दिया गया था वो जैन राजा खारवेल के द्वारा किया दिया गया था। खारवेल, क्योंकि इसे संरक्षण खारवेल के द्वारा दिया गया, इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है इसके बारे में पढ़ना। जैन राजा खारवेल, जैन राजा खारवेल के द्वारा ओडिसी नृत्य को क्या मिला था? संरक्षण मिला था। पुनरुत्थान की बात करें तो पुनरुत्थान इसका हुआ है चार्ल्स फैब्री और इंद्राणी रहमान के द्वारा। चार्ल्स फैब्री और इंद्राणी रहमान के द्वारा। विशेष मुद्रा है इसकी त्रिभंग मुद्रा। विशेष मुद्रा का नाम क्या है? त्रिभंग मुद्रा। समर्थकों में गुरु पंकज चरणदास, गेरू केलू चरण महापात्र, सोनल मालसिंह, सैरॉन लोवेन, मिर्ला बारवी, ये इसके प्रमुख समर्थक हैं।
किसके? ओड़ीसी के। तो ओड़ीसी के बारे में विशेष जो है वो ये है कि इसे संरक्षण किसके द्वारा दिया गया? जैन राजा खारवेल के द्वारा दिया गया। आगे बढ़ते हैं मणिपुरी। याद रखना ओडिसी नृत्य की विशेष मुद्रा है त्रिभंग मुद्रा, और ये जो बात है ये नितिन सिंघानिया की पुस्तक भारतीय कला और संस्कृति में बताया गया है, क्योंकि इसमें हो सकता है कि कई बच्चों को डाउट्स हो, क्योंकि भरतनाट्यम में भी त्रिभंग मुद्रा के बारे में कहीं पर उल्लेख है, तो ये चीज़ आप गौर करना। आगे मणिपुरी। मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य की उत्पत्ति जो है वो मणिपुर से है, इसलिए मणिपुरी हम कहेंगे शास्त्रीय नृत्य है मणिपुर का। पुनरुत्थान रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा को श्रेय जाता है मणिपुरी नृत्य के पुनरुत्थान के लिए। मुद्रा जो है नागा भंदा मुद्रा, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, नागा भंदा मुद्रा, नागा भंदा मुद्रा ये मणिपुरी नृत्य की मुद्रा का नाम है। नागा भंदा मुद्रा क्या होती है? नागा भंदा मुद्रा में शरीर को आठ की आकृति में, आठ की आकृति में, एक तरीके से आठ की आकृति बना दी जाती है इसमें, तो इस तरीके से उसमें संयोजित किया जाता है, इन आठ की आकृतियाँ बने वक्रों के माध्यम से संयोजित किया जाता है, और ये मणिपुरी नृत्य विद्या में एक महत्वपूर्ण मुद्रा है, नागा भंदा मुद्रा मणिपुरी नृत्य की प्रमुख मुद्रा है। समर्थकों की अगर बात करें हम, समर्थकों की यदि बात करें तो झावेरी बहनें मणिपुरी नृत्य की प्रमुख समर्थक हैं। नयना, स्वर्णा, रंजना और दर्शना ये प्रमुख, ये प्रमुख क्या हैं? समर्थक हैं मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य की। आगे बढ़ते हैं इसमें कथक। कथक की उत्पत्ति उत्तर प्रदेश, और इस तरीके से हम बोलेंगे कि कथक शास्त्रीय नृत्य है उत्तर प्रदेश का। पुनरुत्थान, पुनरुत्थान का श्रेय दिया जाता है लेडी लीला सोके को। लेडी लीला सोके को कथक शास्त्रीय नृत्य का पुनरुत्थान का श्रेय दिया जाता है। कथक की यदि हम बात करें तो मुगल युग के दौरान कथक नृत्य की ये जो विद्या है ये पतित हो गई थी, ये कामोत्तेजक शैली में प्रस्तुत की जाने लगी, तो इसलिए इसकी एक, एक और शाखा बन गई और उस शाखा पर फारसी वेशभूषा का काफ़ी प्रभाव पड़ा था।
लेकिन बाद में इसे लेडी लीला शोखे के द्वारा पुनर्जीवित किया गया था। कथक नृत्य को बीसवीं शताब्दी की बात है। बाद में कथक की बहुत ही महत्वपूर्ण विशेषताओं के तौर पर इसमें ये देखने को मिलता है कि कथक नृत्य के कई सारे घराने भारत में देखने को मिलते हैं, खासकर यूपी में, उत्तर प्रदेश में लखनऊ घराना, जयपुर घराना, रायगढ़ घराना, बहुत प्रकार के घराने यहाँ पर देखने को मिलते हैं। समर्थकों की यदि बात करें तो बिरजू महाराज बहुत इंपॉर्टेंट है। बिरजू महाराज, लच्छू महाराज, सितारा देवी, दमयंती जोशी, ये कथक नृत्य के प्रमुख समर्थक हैं। जुगलबंदी यहाँ पर प्रमुख इसकी प्रस्तुति होती है। जुगलबंदी क्या होती है, इसकी प्रमुख प्रस्तुति होती है। आगे से बढ़ते हैं सत्रीय। सत्रीय भी एक शास्त्रीय नृत्य है और इसकी उत्पत्ति कहाँ हुई? असम में। असम का शास्त्रीय नृत्य है सत्रीय। वैष्णव धर्म से संबंधित है। किससे संबंधित है? वैष्णव धर्म से संबंधित है। और इसकी शुरुआत किसने करी? वैष्णव संत शंकर देव के द्वारा की गई। बहुत इंपॉर्टेंट है। सत्रीय नृत्य की शुरुआत किसने करी? वैष्णव संत शंकर देव द्वारा की गई। और अब यहाँ पर देख लेते हैं कुछ मुद्राएं। ये जो मुद्रा है ये भरतनाट्यम की है, भरतनाट्यम की मुद्रा। और इसके बाद ये है कथकली, ये है कथकली। कथकली के बारे में अभी हमने पढ़ा था। यहाँ पर स्पष्ट हो रहा है कि जो चरित्र यहाँ पर दिख रहा है इसमें मुकुट इसने धारण किया है, चेहरे पर काफ़ी श्रृंगार भी किया है। और इसमें ध्यान देने योग्य बात यह है कि ये जो हरा रंग है ना, इसमें हरा रंग, ये जो हरा रंग यहाँ पर दिख रहा है, ये ये जो हरा रंग है ये कुलीनता को दर्शाता है। किसको दर्शाता है? कुलीनता को दर्शाता है, दिव्यता को दर्शाता है, सद्गुणों को दर्शाता है ये हरा रंग। यहाँ पर नाक के बगल में अगर हम देखें, नाक के बगल में लाल धब्बे हैं, तो वो जो है प्रभुत्व को दर्शा रहा है। किसको दर्शा रहा है? प्रभुत्व को, डोमिनेंस को दिखा रहा है। इसके अलावा जो काले रंग का इस्तेमाल हुआ है वो बुराई का प्रतीक है, बुराई का या कहें दुष्टता को दिखा रहा है, उसको निरूपित कर रहा है। तो ये है कथकली।
इस तरीके से भारतीय शास्त्रीय नृत्यों के आठ प्रकार के जो आठ प्रकार हैं वो यहाँ पर ख़त्म होते हैं। और प्रमुख रूप से इसकी उत्पत्ति हमने यहाँ पर जानी कि आठ प्रकार के जो शास्त्रीय नृत्य हैं उनकी उत्पत्ति क्या है, कहाँ उनकी उत्पत्ति हुई, संरक्षण किसके द्वारा दिया गया, उनके समर्थक और किस किनके द्वारा उन्हें पुनर्जीवित किया गया और कुछ प्रमुख मुद्राएं। तो इस तरीके से शास्त्रीय नृत्य का ये वीडियो हम यहीं पर क्या करते हैं, एंड करते हैं। मिलते हैं एक नए टॉपिक को लेकर अगली वीडियो में। Good bye.